Hello guys, welcome to the YouTube channel of TEAMS4WIN। और अभी हम जिस मैच के बारे में बात करने वाले हैं वो है आज रात को होने जाने वाला ला लीगा का मैच, जो कि होने जा रहा है रियल बेटिस और ग्रानाडा के बीच में। तो ये मैच होने जा रहा है बेनिटो वियामारिन में, जो कि है रियल बेटिस का घर। अ, ये है match day twenty nine. Current position की बात करें तो रियल बेटिस आपको सातवें स्थान पर दिख जाएगी और ग्रानाडा दसवें स्थान पर है। मतलब आप समझ सकते हैं कि लीग टेबल के हिसाब से तो दोनों ही टीमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस पे नहीं खड़ी हुई है, लेकिन अगर आप रिसेंट रिजल्ट्स को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि रियल बेटिस काफ़ी अच्छा कर रही है। आखिरी दस में से सिर्फ एक मैच वो हारे हैं, लेकिन अगर हम जीत काउंट करने जाएं तो सिर्फ दो जीत उनको दर्ज हुआ है। काफ़ी नेगेटिव अप्रोच के साथ रियल बेटिस खेल रही है, जो मैं आगे डिस्कस भी करूंगा। नेगेटिव अप्रोच मतलब क्या कि आ, बहुत ज़्यादा वो अटैकिंग फुटबॉल या पॉजिटिव फुटबॉल खेल रहे हैं ऐसा नहीं है। एक आध गोल करके उसको डिफेंड करने की कोशिश है और उसी बीच में अगर वो एक आध गोल कंसीड कर लेते तो उसके बाद एक और गोल कर पाना उनकी तरफ से हमें वो दिख नहीं रहा है। सेम प्रॉब्लम ग्रानाडा की तरफ से है। रियल बेटिस तो फिर भी डिफेंसिवली अच्छा कर रही है ग्रानाडा, लेकिन कहीं पे भी उनका आपको उस तरह के कोई स्ट्रेंथ देखने को नहीं मिलेंगे। अटैकिंग ही खेल रहे हैं ये, इनके तरफ से गोल करना ही मेन जो है काम हो रहा है, उसके ऊपर डिपेंड करके ही ये जितना जीत उन्होंने दर्ज करा है वो करा है। आ, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ हो रहा है कि मेन जो उनके अटैकर्स हैं वो भी कुछ इनकंसिस्टेंट नजर आ रहे हैं और one of the main attackers जो इस सीजन में इनके लिए चले हैं, या फिर आप कह सकते हैं मेन अटैकर ही ग्रानाडा की तरफ से जो थे वो भी आज के मैच में अवेलेबल होने वाले हैं नहीं। तो हम बातें करेंगे इनके बारे में। अगर हम होम रिकॉर्ड की बात करें तो थोड़ा सा ख़राब है, बेटिस का सातवें से आठवें स्थान पर आ जाते हैं। ग्रानाडा का अवे रिकॉर्ड लेकिन काफ़ी ख़राब चल रहा है, दसवें से फिफ्टीन प्लेस पर वो आ गए हैं। हालांकि आखिरी जो अवे मैच उन्होंने खेला था बार्सिलोना के अगेंस्ट में, आपको याद होगा, वहाँ पर उन्होंने जीत हासिल करी थी, दो एक से उन्होंने हराया था। ये कुछ प्लेयर्स हैं जहाँ से आ, मांडी, फेकिर, ये दोनों फर्स्ट टीम फुटबॉल के पार्ट रहे हैं, तो ये दोनों अवेलेबल नहीं होंगे। ग्रानाडा की तरफ से अगर बताया जाए तो लुइस मिल्ला, रॉबर्टो सोल्डाडो जिनके मेन अटैकर हैं, ऑफकोर्स आपको पता ही होगा, ये नहीं खेलेंगे। कार्लोस नेवा, केनेडी, ये भी फर्स्ट टीम फुटबॉल के पार्ट रहे हैं। रुई सिल्वा, सभी आ, कहीं ना कहीं फर्स्ट टीम फुटबॉल के पार्ट रहे हैं, तो ये भी अवेलेबल नहीं होंगे। आखिरी जो हेड टू हेड मैच हुआ था रियल बेटिस का, अगर मैं आपको बताऊं तो सीजन का शुरुआत उनका थोड़ा सा स्लो रहा था, despite having a good team अगर हम ऑन पेपर देखेंगे, लेकिन उस तरह से उन्होंने स्टार्ट नहीं करा था। लेकिन जैसे जैसे सीजन आगे चलता जा रहा है, आप कह सकते हैं कि एटलीस्ट पॉइंट वो गवा नहीं रहे हैं, मतलब हार नहीं रहे हैं, कुछ ना कुछ लेके जा रहे हैं, ठीक है। हालांकि जीत भी नहीं रहे हैं, तो इसीलिए जो ऊपर वाली टीमों के ऊपर प्रेशर बनाने का एक मौका बन सकता था वो भी वो बना नहीं पा रहे हैं, लेकिन कुछ ना कुछ वो लेके जा रहे हैं, एक पॉइंट ही सही, लेकिन हाथ में उनके कुछ आ रहा है। हालांकि आखिरी जो हेड टू हेड मैच हुआ था दो शून्य से यहाँ पर हरा दिया था रियल बेटिस को ग्रानाडा ने। हालांकि ये जो टीम अभी खेल रही है, ये जो प्लेयर्स अभी खेल रहे हैं, इन दोनों ही चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस अभी आके हो चुका है, तो बहुत ज़्यादा रेलिवेंट नहीं भी हो सकता है। एक गोल पेनल्टी से खेला था सोल्डाडो ने और एक गोल यहाँ पर मार्क ब्रात्रा के एरॉड से हुआ था। हालांकि दोनों ही गोल सोल्डाडो ने करे थे और आज के मैच में ये अवेलेबल होंगे नहीं। मिडफील्ड में यहाँ पर पूरी तरीके से ग्रानाडा ने डोमिनेट करा था, जो कि जनरली उनकी स्ट्रेंथ होती नहीं है, लेकिन यहाँ पर था। और यहाँ पर कुछ खास बताने के लिए नहीं है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर रिपोर्ट देख सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट अगर प्लेयर्स की हम बात करें तो आप नोटिस करेंगे कि बेटिस ने यहाँ पर पोजीशन रखा था और ये जनरली जो भी टीम नेगेटिव अप्रोच के साथ खेलती है, मतलब उतना ज़्यादा अटैकिंगली एक्टिव नहीं होती है, उनकी तरफ से ये चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। तो बेटिस ने यहाँ पर पोजीशन रखा। इंपॉर्टेंट कुछ प्लेयर्स की बात करें तो करवाइयो और विक्टर रुइस जिनके सेंट्रल डिफेंस में खेलते हैं, इनके पासेस आपको दिख जाएंगे। उसके बाद फेकीर जिनके की पासेस जो आज के मैच अवेलेबल नहीं है, गोनोलॉन्स, माशीस, एमरसन के टैकलिंग विन। एमरसन ये नाम थोड़ा सा गौर से देख लीजिएगा, आज के मैच में आप थोड़ा बहुत काम पे आ सकते हैं, कैसे मैं आगे आपको समझाऊंगा। और रूइज और कुछ इंटरसेप्शन वगैरह थे। आ जाते हैं रिसेंट मैचेस में। और रिसेंट जाकर मैचेस की बात करूं तो जैसे मैंने आपको बताया कि रियल बेटिस लगातार दस मैचेस से दस मैचेस में एक ही मैच वो हारे थे सेविया के अगेंस्ट में, और नौ मैचेस वो अनबीटन है, ठीक है। तो इसीलिए रिसेंट उतना ज़्यादा हार उनकी तरफ से हमें देखने को नहीं मिला है। लेकिन ये एक मैच था जहां पर वालेंसिया के अगेंस्ट में आप स्कोर बोर्ड देख के कम से कम ये समझ सकते हैं कि थोड़ा बहुत उनको दिक्कत में हो सकता है पड़ना पड़ा, लेकिन ऐसी बात भी यहाँ पर नहीं थी। प्रॉब्लम उनकी तरफ से क्या हो रहा है कि पॉजिटिव गोल स्कोरर की कमी नज़र आ रही है। सप्लाई लाइन बहुत अच्छा है, इनके मिडफील्ड में गुइडो रॉड्रिगेस और सर्जियो कनालेस कंसिस्टेंटली बढ़िया फुटबॉल खेल रहे हैं। ऐसा कोई मैच नहीं गया है रिसेंटली जहाँ पर ये दोनों खराब खेले हों, मतलब हर मैच में इनका बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। सप्लाई लाइन बहुत ही बढ़िया है, लेकिन पॉजिटिव गोल स्कोरर की कमी नजर आ रही है। और इसीलिए अगर आप रिसेंट मैचेस को देखेंगे ना तो मुश्किल से दो या तीन शॉट्स ऑन टारगेट ही रख पा रही है बेटिस की टीम, लेकिन उसमें से ही अच्छी बात यह है उसमें से एक आध गोल वो निकाल रहे हैं जहाँ से उनका काम हो रहा है। आ, बाकी अगर आप देखेंगे तो इनके विंग पे हुआक्विन खेलते हैं जो कि अभी भी काफ़ी एज हो चुकी है इनकी, लेकिन काफ़ी फ्रूटफुलनेस अभी भी है। इसके सिवाय कोई और भी खेल सकते हैं। और क्रिस्टियन टेरो, इनके सेंट्रल डिफेंस में मांडी और विक्टर रुइस आपको दिख जाएंगे। मांडी आज के मैच में अवेलेबल नहीं होंगे तो इनके जगह पर कोई और खेल सकते हैं। बाकी जो इनके दोनों फुल बैक्स हैं, एमरसन स्टेटिस्टिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, अगर आप देखेंगे तो हर मैच पे ही इनका कुछ ना कुछ रोल रहता है, लेकिन इनके साइड से टीमें प्रेशर भी बनाती हैं। ऐसा नहीं कि ये बुरा खेलते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा अग्रेसिव हो जाने के चक्कर में आ, कुछ एरर्स ये कर बैठते हैं जहाँ से टीमें प्रेशर बनाती हैं, नहीं तो ओवरऑल ठीक ठाक हैं। और एलेक्स मोरेनो शायद इनका नाम है जो यहाँ पर लेफ्ट बैक के तौर पर खेलते हैं। सेंट्रल एरिया इनका मेन स्ट्रेंथ होता है, और अगर हुआक्विन खेलते हैं तो इनका विंग भी कम से कम राइट साइड तो काफ़ी अच्छा चलने लगता है, लेकिन अटैकिंगली थोड़ा बहुत पोटेंशियल हमें यहाँ पर कम देखने को मिला है। इस मैच में क्या हुआ था कि कनालेस और फकीर ने गोल करा था और दोनों ही गोल प्रोवाइड किया था हुआक्विन ने। आ, सामने वाली टीम ने दो गोल तो करा था, लेकिन उनमें से एक गोल पेनल्टी से था जो कि किया था कार्लोस सोलर जो वैलेंसिया की पेनल्टी टेकर हैं, और एक गोल भी एरर से बना था जो कि किया था गोंसालो गुएडेस ने। तो डिफेंसिव अप्रोच यहाँ पर भी बरकरार था, लेकिन फिर भी वही बात है कि एक आध गोल तो कर ही सकती है टीमें, एरर हो सकता है प्लेयर से, कुछ ना कुछ मिस्टेक कर सकते हैं, तो वही से अगर कोई टीम गोल कर दे उनको तो उसके बाद उस गोल को वापस कर पाना उनके लिए काफ़ी प्रॉब्लमसम हो जाता है। तो अगर हम रिपोर्ट की बात करें तो आपको दिखेगा कि पोजीशन रखा था उन्होंने, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा क्रिएटिव कुछ प्लेयर्स यहाँ पे नहीं है। कनालेस कुछ हद तक आप कह सकते हैं जो हमेशा ही अच्छा ही करते हैं, सीजन के शुरुआत में थोड़ा सा फिटनेस को लेकर प्रॉब्लम था, लेकिन जब से वापस आए हैं तब से बहुत ही अच्छा कर रहे हैं। और विक्टर रुइज यहाँ पर और गुइडो रॉड्रिगेज, ये प्लेयर को आज के मैच में आप छोड़ नहीं सकते कंसिस्टेंटली, मतलब लगातार ये जो मैंने आपको बताया ना स्ट्रीक, आखिरी दस मैचों में एक मैच वो सिर्फ हारे हैं, बाकी नौ मैच जो अनबिटन है उसमें गुइडो रॉड्रिगेज का बहुत ही बड़ा रोल है। भले ही डिफेंसिव प्लेयर हो, लेकिन ऐसी कोई चीज़ नहीं है ग्राउंड पर वो नहीं करते हैं, ठीक है। डिफेंसिव चीज़ों को बरकरार रखना, क्रिएटिविटी मेंटेन करना, बीच बीच में एक आध गोल भी करा है उन्होंने, तो आप किसी भी तरीके से इनको छोड़ नहीं सकते हैं। और बेटिस के टीम का हार्ट है, गुल रॉड्रिगेस और सर्जियो कैनालेस, ठीक है। यहाँ पर एक एक की बराबरी हुई थी भायादोलिद के अगेंस्ट में, तो वही बात है, हारी नहीं है तो हार क्या दिखाएं रिसेंट समय में। यहाँ पर जो हुआ था फिर से आप नोटिस करेंगे पूरा मैच डोमिनेट करा। यहाँ पर गोल्डो रॉड्रिगेज ने कमाल फुटबॉल खेला था। गुआरदादो कभी कभार आ जाते हैं सेंट्रल मिडफील्ड में, कनालेस कभी कभार विंग पे चले जाते हैं। कनालेस का पोजीशन एक बार देख लेना, कनालेस जब मिडफील्ड में खेलते हैं तब अलग लेवल पे खेलते हैं सेंट्रल मिडफील्ड में, लेकिन अगर इनको विंग वगैरह में डाल दिया जाता है तब इनका आ, मतलब परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं नजर आया है, ये देखा गया है। डिफेंस वगैरह सब कुछ सही था। यहाँ पर गोल हालांकि करा था रुईबाल ने, ये खेल सकते हैं अगर समझ लीजिए हुआ कोई स्टार्ट नहीं कर रहे हैं तो रुईबाल को भी कभी कभार खिलाया जाता है। यहाँ पर उन्होंने गोल करा था, सामने वाली टीम ने कुछ भी खास नहीं करा, लेकिन एक गोल काउंटर अटैक से करना था और वही उनका हो गया। और उसके बाद दूसरा गोल बेटिस से नहीं हो पाया और मैच यहीं पर रुक गया उनकी तरफ से। तो अगर हम रिपोर्ट की बात करें फिर से आप देखेंगे पोजीशन रखा। एक चीज़ जो आपको कंसिस्टेंटली दिख रही है कि ब्रिटिश पोजीशन रख रही है, और ये किसी भी नेगेटिव अप्रोच वाली टीम का ये चीज़ एक कॉमन होता है कि वो पोजीशन रखते हैं, पासिंग वगैरह करके ओपोनेंट टीम को आ, मतलब आइसोलेट करते रहते हैं बॉल से। तो यही है कि पोजीशन अगर रखते हैं तो उनके प्लेयर्स आपको पासिंग के कुछ हद तक पॉइंट जो देते रहते हैं, जिसमें से इनके सेंट्रल डिफेंडर जो होते हैं, चाहे वह मांडी खेलें चाहे वो रूइस खेलें, उनका नाम आपको दिख जाता है। और गोल्डो फिर से आप देख सकते हैं टैकलिंग और इंटरसेप्शन डिफेंसिवली सारे काम ये बहुत ही बखूबी से करते हैं। तो यह कुछ हद तक आइडिया बेटिस के बारे में। सब कुछ सही कर रहे हैं, ये पोजीशन रख रहे हैं, चांसेस उस बना रहे हैं, लेकिन फिनिशिंग नहीं हो रही है। शॉट ऑन टारगेट भी इनका काफ़ी कम आ रहा है। आ, बाकी इधर उधर से पॉइंट कलेक्ट करने वाले प्लेयर इनकी तरफ से काफ़ी हैं। उस तरह से क्लीन शीट रख के नहीं नहीं पा रहे हैं, क्योंकि एक आध मिस्टेक कहीं ना कहीं से हो ही जा रहा है। इतनी बड़ी टीम तो ये है नहीं कि एक गोल करके पूरा मैच डिफेंड कर ले, लेकिन अप्रोच इनका डिफेंसिव ही रहता है, तो ये चीज़ आपको ध्यान पर रखना होगा। अभी बात करते हैं ग्रानाडा के बारे में, तो रिसेंटली उनको कादीज ने हराया था एक शून्य गोल से, ठीक है। इनके तरफ से सबसे खराब जो जोन मुझे नजर आ रहा है वो है इनका मिडफील्ड, मतलब मिनिमम क्रिएटिविटी भी हमें यहाँ से नजर नहीं आती है। अटैकिंग थर्ड में कुछ प्लेयर्स हैं जैसे कि डार्विन माचिस, ये भी हाईली इनकंसिस्टेंट हैं। जिस दिन खेलेंगे अच्छा उस दिन आपके लिए सब कुछ करके देंगे, ठीक है, लेकिन जिस दिन नहीं खेलेंगे ना उस दिन आपको मुश्किल से इनके तरफ से दस पॉइंट भी देखने को नहीं मिलेगा। उसके सिवाय मोलिना खेलते हैं जो रॉबर्टो सोल्डाडो और मोलिना के बीच में ऑल्टरनेट करती रहती है टीम सेंट्रल स्ट्राइकर के तौर पे, और पुएर्तास यहाँ पर है। ये जो अटैकिंग प्लेयर्स हैं इनके ऊपर ही डिपेंड करता है, अगर ये कुछ गोल वगैरह करे तो कुछ पॉइंट सेल्वेज हो, नहीं तो क्रिएटिविटी तो इनके टीम में नहीं है। दोनों फुल बैक्स हैं इनके टीम में, दिमित्री फुलकुआ और क्वीनी। इनमें से क्वीनी जो है ना ये भी हाईली इनकंसिस्टेंट प्लेयर्स की सूची में आते हैं, लेकिन जिस दिन इनको मौका मिल गया, जहाँ पर इनको स्कोप मिल गया, ये ऐसा कोई चीज़ नहीं होगा कि ये नहीं करेंगे। मैं एक मैच आपको दिखाऊंगा भी, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स ये फेल ही होते हैं। मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स इनका ऑफ डे जाता है, तो इसीलिए इनके तरफ से टीमें बहुत ज़्यादा प्रेशर बनाती है। इवन जो आखिरी मैच मेरे ख्याल से ग्रानाडा का लिस्ट किया था Dream11 ने सेविया के अगेंस्ट में, वहाँ पर भी जब तक क्वीनी मैच पे नहीं थे ग्रानाडा काफ़ी अच्छा फाइट बैक कर रही थी, लेकिन जैसे ही क्वीनी आए उनके साइड से खेल रहे थे ओकैम्पस और पूरी तरीके से उन्होंने झंझोर के रख दिया था। तो ऐसा कुछ हुआ था, ठीक है। इनके तरफ से मेजर जो चीज़ आपको देखने को मिल जाएगी, भले ही इनके मिडफील्ड में क्रिएटिविटी नहीं है, लेकिन डिसरप्टिव गेम ये काफ़ी अच्छा खेलते हैं, मतलब सामने वाली टीम को मिडफील्ड से ज़्यादा आने नहीं देते हैं। लेकिन इनके विंग के अगेंस्ट में या फिर आप कह सकते हैं विंगर्स के अगेंस्ट में इनको काफ़ी इश्यूज होते हैं, जो कि आपको आगे भी दिख जाएगा। यहाँ पर भी वो एक गोल से हारे थे सामने वाली टीम के पास वैसे भी ज़्यादा कुछ था नहीं, लेकिन उनके अगेंस्ट भी वो एक गोल नहीं कर पाए। तो ऑफुल परफॉर्मेंस आप नोटिस कर सकते हैं बेटिस की तरफ से फिर भी आपको कुछ पासिंग देखने को मिल रहे थे, कुछ टैकलर्स देखने को मिल रहे थे। यहाँ पर तो इतना भी नहीं है और ना ही ये ज़्यादा पोजीशन रखने में विश्वास रखते हैं। तो माचिस के सिर्फ की पास है तो कुछ नहीं। उसके बाद वायादोलिद को उन्होंने हराया था दो एक गोल से। यहाँ पर भी बहुत बढ़िया फुटबॉल उन्होंने नहीं खेला था, मिडफील्ड में फिर से प्रॉब्लम्स था। एक गोल हालांकि वायादोलिद ने वापस करा था पेनल्टी से, उन्होंने भी कुछ खास नहीं करा था, लेकिन क्वीन का परफॉर्मेंस यहाँ पर देखने लायक था। सामने उनको मौका मिल गया था एक ओपन स्पेस या फिर कहें वीकर जोन, तो हर काम उन्होंने यहाँ पर करा, डिफेंसिव ऑफेंसिव गोल भी उन्होंने करा। तो यही एक चीज़ है कि क्वीनी का कब ऑफ डे आएगा और कब ऑन डे आएगा ये बता पाना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन जिस दिन आता है ये काफ़ी काफ़ी अग्रेसिव आपको नज़र आते हैं। बाकी बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी यहाँ पर नहीं था। मोलिना जो इनके मेन स्ट्राइकर हैं सोल्डाडो के बाद, इन्होंने यहाँ पर एक गोल करा था। तो रिपोर्ट की बात करें तो विंग प्ले जहाँ से ये थोड़ा बहुत क्रिएटिविटी दिखाते हैं, जो वही यहाँ पर अच्छा हुआ था, जहाँ पर फिनिशिंग भी ठीक ठाक हुई थी। पोजीशन नहीं रख पाए थे as expected, scored and conceded हम सेट पीस। इंपॉर्टेंट कुछ प्लेयर्स की बात करें तो कोई नहीं आपको दिख जाएंगे। आप नोटिस करेंगे tackling, interception, shots on targets, हर जगह पे इनका नाम है। तो यही बात है कि जिस दिन उनको मौका मिलता है ये काफ़ी अच्छा करते हैं। बाकी किसी भी प्लेयर के बारे में उस तरह से बता के बताने के लिए नहीं है, बहुत ही मुश्किल होगा कि आप ग्रानाडा की तरफ से कोई ऐसे प्लेयर को ढूंढ रहे हो जो विदाउट स्कोरिंग गोल या मेकिंग असिस्ट आपको हो सकता है पच्चीस पॉइंट भी देखे जाएँ। तो यह कुछ हद तक आइडिया ग्रानाडा के बारे में। काफ़ी मैं कहूँगा कि डल टीम नज़र आई है मुझे, उस तरह से क्रिएटिविटी खास कुछ नहीं है। इवन छोटी मोटी टीम की अगेंस्ट में भी कुछ खास नहीं कर पाए हैं। अगर कोई गोल वगैरह करे तो अलग बात है, नहीं तो कोई खास नहीं। डिफेंसिवली भी उतने मुझे कुछ खास नज़र नहीं आए हैं। रिसेंटली हर मैच पे लगभग गोल उन्होंने कंसीड करा ही हुआ है। अटैकिंग थर्ड में जो मेन इनके अटैकर्स होते हैं उनमें से भी आज के मैच में सोल्डाडो अवेलेबल नहीं होंगे, तो प्रॉब्लम्स इनके लिए तो है। तो ये सब कुछ देखने के बाद जो टीम है ऑफकोर्स हम बेटिस के सपोर्ट में बनाएंगे। एक तो बेटिस बेटर टीम नज़र आ रही है, उसके बाद मेन अटैकर ग्रानाडा की तरफ से नहीं खेलेंगे, उसके बाद बेटिस पोजीशन रखती है तो इधर उधर से पॉइंट कलेक्ट करने वाले प्लेयर भी हमारे पास ज़्यादा होंगे। लेकिन उस तरह से हम क्लीन शीट के लिए नहीं जाएंगे, हम ग्रानाडा की तरफ से मेन जो उनके अटैकर्स हैं उनको रखने की कोशिश करेंगे। सेवन फोर का कॉम्बिनेशन नहीं बनाएंगे हम ब्रिटिश की तरफ सपोर्ट में, लेकिन ग्रानाडा की तरफ से डायरेक्ट जो अप्रोच रख सकते हैं गोल में उनको हम रखने की कोशिश करेंगे। ज़्यादा इधर उधर से पॉइंट कलेक्ट करने वाले प्लेयर नहीं रखेंगे। ये कुछ सेट पीस टेकर्स हैं, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं, जहाँ पर आपको कनालेस दिख जाएंगे ब्रिटिश की तरफ से, और यहाँ पे मोन्टोरो, मोलिना वगैरह कुछ हैं, आप देख लीजिएगा। स्टैटिस्टिकली बात करें तो Canales highest goal scorer, highest assist maker चल रहे हैं, और रीज़न की आज के मैच में काफ़ी लोग कैप्टन भी बना सकते हैं। और उसके बाद इग्लेसियस जो काफ़ी ख़राब फॉर्म पे चल रहे हैं, आखिरी जो जीत उन्होंने दर्ज करा था, हालांकि वहाँ पर इग्लेसियस का गोल था, लेकिन थोड़े सी इनकन्सिस्टेंट नजर आ रहे हैं। और उसका सोल्डाडो जो आज के मैच में अवेलेबल नहीं होंगे तो मोलिना ही होंगे मेन इनके अटैकर। अगर सब कुछ सही रहा तो दोनों टीमों के प्लेइंग में कोई इस तरह का हो सकता है। इनमें से जो जो प्लेयर्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं मेरा टीम में ज़रूर होंगे। आ, रॉड्रिगेज, कनालेस अगर अटैकिंग मिडफील्डर के तौर पे खेलते हैं तो ज़रूर से आपकी टीम में होने चाहिए। उसके बाद हुआक्विन मेरे टीम में ज़रूर होंगे क्योंकि विंग के अगेंस्ट में इश्यूज़ हैं ग्रानाडा के। कम से कम रुईबाल और हुआक्विन में से एक तो आपके टीम में होने ही चाहिए। हुआक्विन में ज़्यादा प्रेफरेंस रखता हूँ क्योंकि ये ओवरऑल काफ़ी कंट्रीब्यूट करते हैं। तो ये तीन हमारे यहाँ पर हो गए। उसके बाद विक्टर रुइस और यहाँ से एमरसन और मिरांडा में से आप किसी एक को ले सकते हो, लेकिन एमरसन को मेरी टीम में ज़रूर होंगे, मिरांडा आपका चॉइस है। गोलकीपर जो है बेटीज़ की तरफ से लेना, क्योंकि बेटीज़ बहुत ज़्यादा अटैकिंग टीम नहीं है, ज़्यादा शॉट्स वो नहीं लगाते हैं और फिनिशिंग भी उतना अच्छा नहीं हो रहा है, तो इसीलिए बाकी ग्रानाडा अटैकिंग अप्रोच ज़्यादा रखती है और अवे मैचेस में रिसेंटली उन्होंने काफ़ी अच्छा करा है, कम से कम गोल तो करा हुआ है, तो इसीलिए बेटिस के गोलकीपर को ही मैं रखने की सजेशन दूंगा। यहाँ से बात कर लीजिए ग्रानाडा की तरफ से, तो विक्टर सेंचेस जो आपके लिए सेट पीस में काम पे आ सकते हैं। उसके बाद जो भी सेंटर स्ट्राइकर खेलेंगे, सुआरेज हो या फिर जो भी हो, उनको आप रख सकते हैं। माचिस और पुएर्तास में से एक अगर आप सुआरेज को रख रहे हो, और अगर आप सुआरेज को नहीं रख रहे हो तो आप दोनों को ही मैनेज कर सकते हो। और बाकी ज़्यादा कोई मिडफील्ड मुझे मुझे दिख नहीं रहा है। आप एक बार के लिए मोन्टोरो को हो सकता है कंसीडर कर भी लो, लेकिन मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा, ठीक है। ये कुछ चीज़ें हैं। क्वीनी को आप रख सकते हैं क्योंकि एमरसन के अगेंस्ट में आएंगे और एमरसन भी वही है, थोड़ा सा ऑन ऑफ बटन टाइप का उनका चलता है, जिस दिन अच्छा करते हैं बहुत अच्छा करते हैं और जिस दिन नहीं तो नहीं, तो इसीलिए इन दोनों को ही आप रख के चल सकते हैं और इसीलिए इससे आपका ग्रानाडा का फोर्थ प्लेयर भी आ जाएगा। तो यह सारी चीज़ें और सारी एनालिसिस अभी एक बार देख लेते हैं Dream11 की टीम। इससे पहले मैं टीम दिखाऊं, अगर आपकी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को और telegram चैनल पे ज़रूर ज्वाइन हो जाना, क्योंकि इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग की फुल टीम जो है वो आपको वही मिलने वाली है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, आप उस लिंक का इस्तेमाल कर सकते हो। इसके सिवाय भी अगर आप सर्च करोगे अपने telegram के सर्च बार पे at the rate teams four win without space लिख के तो एक लाख के ऊपर सब्सक्राइबर चैनल आपको दिख जाएगा। आप वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो फ्री में। यहाँ पर आपको टीम्स मिलती रहती है, ना सिर्फ फुटबॉल की बल्कि क्रिकेट और बास्केटबॉल जैसे गेम्स की भी। तो ज्वाइन जो है ज़रूर हो जाना, सब कुछ फ्री में है, सब कुछ आपके लिए है। तो अभी एक बार देख लेते हैं Dream11 की टीम। तो मैंने यहाँ पर ऐसा एक स्ट्रक्चर बनाया है, बहुत ज़्यादा मैं डिफेंस या फिर क्लीन शीट के लिए नहीं जा रहा, लेकिन डिफेंसिव प्लेयर्स मैंने ज़्यादा रखे हैं क्योंकि प्रेशर एब्जॉर्ब करती है रियल बेटिस की टीम, तो उनके डिफेंडर वैसे भी आपको पासिंग से तो पॉइंट दे ही देंगे, तो इसीलिए विक्टर रुइस और सेट पीस में भी काम पे आएंगे, तो इसीलिए रखा है। जर्मन सैंचेज को भी उसीलिए रखा गया है, सेट पीस में काम पे आएंगे। क्वीनी आप ऑप्शनल है, आप ले भी सकते हो नहीं भी। और यहाँ पर अगर आप चाहो तो हुआकीन और रुईबाल में से किसी एक को ले सकते हो, लेकिन मैंने दोनों विंगर्स को रख लिया है दिखाने के लिए आपको कि अगर ये खेलते हैं तो मैं रखूँगा। हुआकीन ज़रूर रखूँगा, रुईबाल ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो रख भी सकते हो, नहीं भी। इनके जगह पर कोई सेंटर स्ट्राइकर अगर आपको पसंद आए तो आप उनको रख सकते हो। और क्वीनी यहाँ पर ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो क्वीनी के जगह पर आपके पास यहाँ पर ऑप्शन आएगा मोन्टोरो का, जो विंग पे खेलेंगे, तो आप इनको भी ले सकते हो, ठीक है। लेकिन इनिशियली मैं यहाँ पर ज़्यादा गोल्स के लिए नहीं जा रहा, मैं थोड़ा सा वन वन या टू वन टाइप का स्कोर लाइन सोच रहा हूँ, उसी हिसाब से मैंने यहाँ पे टीम बनाया है। कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइस की बात करें तो कैनालिस का पोजीशन देख लेना, अगर ये विंग पे नहीं खेलते हैं तो आंख बंद करके आपके लिए कैप्टन होने चाहिए। वैसे भी काफ़ी लोग इनको कैप्टन बनाने ही वाले हैं। वाइस कैप्टनसी के लिए गोल्ड रॉड्रिगेज मेरे लिए अभी के लिए तो मेरे दिमाग में आ रहे हैं। इसके सिवाय अगर कुछ अलग करना चाहते हो आप तो यहाँ पे विक्टर रुइस के साथ जा सकते हो। वैसे भी आपके लिए ये काफ़ी अच्छे पॉइंट स्कोरर बन सकते हैं, पोजीशन रखेंगे, पासिंग से पॉइंट तो देंगे और सेट पीस में भी काम पे आ सकते हैं। और अटैकर्स में से देखना है तो ये दोनों विंगर्स भी आपके लिए ऑप्शनल है, लेकिन मुझे गुड रॉड्रिगेज इसलिए चाहिए क्योंकि मुझे कंसिस्टेंट पॉइंट स्कोरर एक ये मिल जाएंगे, गोल करे या नहीं करे। अटैकर से एक बार के लिए गोल मिस भी कर सकते हैं, लेकिन ये मुझे लगता है कंसिस्टेंटली आपको कुछ ना कुछ पॉइंट देके जाएंगे, ठीक है। तो ये रही सारी चीज़ें, सारी एनालिसिस। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, telegram चैनल पर मस्टली ज्वाइन हो जाना क्योंकि इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग की टीम वहीं पे आने वाली है। तब तक के लिए best luck for this match and good bye for now.